मशहूर शायर रघुपति सहाय, जिन्हें हम फिराक गोरखपुरी के नाम से भी जानते हैं, आज उनकी सालगिरह है। कौन सी सालगिरह है ये ना पूछे, क्योंकि कवि हमेशा अमर होता है, हमेशा जवान होता है। फिराक साहब भी हिंदुस्तान में एक अमर कवि रहे। पूरे मुल्क में उनकी कविताएँ सबसे ज़्यादा फेमस रहीं। वो बड़े कवियों में एक थे। अब भी उनका नाम, उनके काम लोगों के जहन में है। फिराक साहब की पैदाइश आज ही के दिन अठारह में हुई। उन्हें साहित्य में राइटर, टिप्पणीकार की तरह जाना जाता रहा। गोरखपुर ज़िले के इस शायर के अहल खाना की बात करें तो उनके फैमिली पढ़ी लिखी थी, जो फिराक ने भी खुद की बुनियादी तालीम पूरी की। इसके बाद उन्होंने उर्दू, फ़ारसी, अंग्रेज़ी में मास्टर्स डिग्री पूरी की। फिराक हमेशा से ही लोगों को पढ़ाई की तरफ अट्रैक्ट करते रहे। इसी वजह से कम उम्र में ही कलम को दोस्त बना गए। लेकिन कमाल की बात यह है कि जिस दौर में वे शायर बने, उस दौर में उनके सामने अल्लामा इकबाल, फ़ैज़ अहमद फ़ैज़, कैफ़ी आज़मी, साहिर लुधियानवी जैसे मशहूर शायर थे। लेकिन फिर भी फिराक साहब ने कम उम्र में शायरी में अपनी पहचान बना ली, लोगों के बीच में हमेशा के लिए अमर रहे।